वेल, दोस्तों, कुछ ही समय पहले Sheezan मोहम्मद खान का स्टेटमेंट जारी हुआ था, जिसमें उन्होंने साफ तौर से बताया था कि tunisha sharma से वो रिलेशनशिप में थे और उन्होंने पंद्रह दिन पहले ही ब्रेकअप कर लिया था, जिसकी बड़ी वजह है उनका धर्म और उनकी उम्र। जी हाँ, तुनिशा से ब्रेकअप की वजह उन्होंने बताया था कि वो दोनों ही अलग-अलग धर्मों से हैं और वो उनसे आठ साल बड़े भी हैं। यही दो वजह थी कि उन्होंने सोचा कि अपने रास्तों को अलग कर ले। तो वहीं लगातार अब जिस तरह से मीडिया Sheezan के घर वालों से बात करने की कोशिश कर रही है, एक बयान Sheezan की बहनों ने यानी कि फलकनाज और शफकनाज ने अपनी चुप्पी इस मामले में तोड़ते हुए बयान दिया है और कहा, उन्होंने ये कहा है कि हमें इस मुश्किल घड़ी का सामना करने के लिए प्राइवेसी दें। Sheezan पर ढेरों आरोप लगाए गए हैं और पुलिस इनकी जांच कर रही है। दोनों परिवार इस समय विक्टिम है। tunisha sharma के जान देने के मामले में उनके एक्स बॉयफ्रेंड और टीवी स्टार sheezan khan बुरे फंस गए हैं। तुनिशा की मां ने Sheezan पर गंभीर आरोप लगाते हुए अपनी बेटी के लिए न्याय की मांग की थी। Sheezan को मुंबई पुलिस ने तुनिशा को यानी कि अपनी एक्स गर्लफ्रेंड को जान देने पर मजबूर करने के आरोप में गिरफ्तार किया। तो वहीं Sheezan की बहनों ने कहा, जितना सभी दूसरी साइड की कहानी को जानना चाहते हैं उतना ही हम भी इसे जानने में दिलचस्पी रखते हैं, लेकिन तब तक हमें इस मुश्किल घड़ी का सामना करने के लिए प्राइवेसी दे। दोनों परिवार इस समय विक्टिम है। सही समय आने दीजिए और हम इस मामले पर बात ज़रूर करेंगे, लेकिन ये सही समय नहीं है। एक मौत बहुत ही दर्दनाक चीज़ होती है। सभी को पीड़ित परिवार के बारे में सोचते हुए उन्हें प्राइवेसी देनी चाहिए ताकि वो जाने वाले का गम कर सकें और साथ ही साथ अपने आप को भी मजबूत बना सकें। उन्होंने आगे कहा, ये बहुत बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण पल है। हमने एक कीमती इंसान को खो दिया है और दूसरा गिरफ्तार हो गया। Sheezan पर ढेरों आरोप लगाए गए और पुलिस इनकी जांच कर रही है। पुलिस को अपना काम करने दे। मुझे इस बात पर विश्वास है कि एक बेगुनाह लड़के को बिना सोचे समझे फंसाया जा रहा है। ये समय हमारे परिवार के सदस्यों के लिए काफ़ी मुश्किल है। हमें ये समय पुलिस का साथ देने में लगाने दें। सच खुद ब खुद बाहर आ जाएगा। उन्होंने अपनी बात को ख़त्म करते हुए कहा, हमें भारत की न्यायिक व्यवस्था पर पूरा भरोसा है। हम उम्मीद करते हैं कि सच की जीत होगी। साथ ही हमारी चुप्पी को हमारी कमजोरी ना समझा जाए। हम जल्द ही इस बारे में बात करेंगे जब समय सही होगा, लेकिन अभी के लिए हमारी प्राइवेसी की इज्जत करें। दोस्तों, Sheezan मोहम्मद खान की दोनों ही बहनों के इस बयान के ऊपर क्या है आपके व्यूज़? क्या कहेंगे आप शफक और फलक के इस कमेंट के ऊपर? हमें व्यूज़ अपने कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना अपना भूल।